Palash Gond, गोंद कमरकस, लाल गोंद, ढाक का गोंद, चूनिया गोंद और भी विभिन्न नामों से इस गोंद को जाना जाता है। आज के इस वीडियो में हम इसी के विषय में विस्तार से जानेंगे, ये जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर क्या कुछ इसके लाभ हैं, किस प्रकार इसे प्रयोग करना चाहिए और सबसे महत्वपूर्ण क्या यह सुरक्षित है भी या नहीं। तो चलिए बिना देर किए प्रारंभ करते हैं। नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Dr.Robin Sharma और मैं एक आयुर्वेदिक चिकित्सक हूँ। मेरा क्लिनिक गुड़गांव में है। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर इस गोंद के फायदे क्या-क्या हैं। दरअसल ये ठंडा और सूखा होता है, जिसके कारण स्तंभन करने का कार्य करता है। आसान भाषा में अगर मैं आपको बताऊं तो स्तंभन को रोकने की ताकत कहा जा सकता है, जिसके कारण दस्त लगने की समस्या में, खासतौर पर पुराने दस्त में इसका प्रयोग गर्म पानी के साथ करने का विधान है। साथ ही साथ पेशाब की जलन और पेशाब के रास्ते में किसी प्रकार के इन्फेक्शन को भी ये दूर करता है। पर इस गोंद का जो सबसे प्रमुख काम है वो है महिलाओं में प्रेगनेंसी के बाद होने वाले कमर दर्द को दूर करने के लिए। आज भी देश के बहुत से इलाकों में प्रसूता स्त्री के लिए Palash Gond और कीकर के गोंद के लड्डू तैयार किए जाते हैं, जिससे ना केवल आई कमजोरी दूर होती है बल्कि प्रसूता स्त्रियों में सामान्यतः पाए जाने वाले कमर दर्द की समस्या को भी ये दूर करते हैं। Palash Gond का एक बहुत बड़ा लाभ है कि हड्डियों की कमजोरी को दूर करने के लिए भी इसका प्रयोग बहुत लाभदायक रहता है। साथ ही साथ शारीरिक बल में वृद्धि करता है, शरीर को पुष्ट और वीर्य की वृद्धि करता है। शारीरिक बल और हड्डियों की कमजोरी को दूर करने के लिए Palash Gond का प्रयोग दूध के साथ करने का विधान है। इसके अलावा भी महिलाओं में ल्यूकोरिया की समस्या को दूर करने के लिए भी काफ़ी प्रभावी इसका परिणाम रहता है। बहुत से वैद्य और हकीम पुरुषों में शीघ्र पतन की समस्या को दूर करने के लिए भी इसका प्रयोग करते हैं, क्योंकि शीतल और रुक्ष गुण है, जिसके कारण स्तंभन यह करता है और शीघ्र पतन में इसका लाभकारी परिणाम दिखता है। बात की जाए मात्रा और प्रयोग विधि की, तो उससे पहले मैं आपको सावधानियों के बारे में थोड़ा सा बता देना चाहूँगा। दरअसल Palash Gond जितना भी आपको बाजार में मिलेगा उसके अंदर गंदगी बहुत ही ज़्यादा मिलती है, तो हमेशा उसे प्रयोग करने से पहले एक बार धोकर सुखा जरूर लें। जहाँ तक बात है मात्रा की, तो एक से तीन ग्राम की मात्रा दिन में एक बार प्रयोग करने के उद्देश्य से पर्याप्त रहती है। अब भी आपके मन में कोई शंका है तो मुझे नीचे कमेंट्स में अवश्य बताइए। साथ ही साथ ये अवश्य बताइएगा कि अगला विषय, अगला गोंद कौन सा हो जिसके ऊपर हम वीडियो बनाएं।